नमस्कार, myself doctor Abha Bhalla और मैं BHMS हूँ, भिलाई में प्रैक्टिस करती हूँ पिछले पंद्रह साल से और अक्सर आप लोगों के लिए मैं इंफॉर्मेटिव वीडियोस लेकर के आती हूँ। इसी सीरीज़ में आज एक और वीडियो लेकर के आई हूँ बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम को लेकर, जो कि है टाइफॉइड। टाइफॉइड गर्मी के दिनों में बहुत ज़्यादा हुआ करता है, उसके पेशेंट्स बहुत बढ़ गए हैं अभी, इसीलिए आज एक ऐसा वीडियो है जिसमें जो भी मैं मेडिसिन बता रही हूँ अगेन उसे आप विदाउट कंसल्टेशन भी ले सकते हैं। अगर ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप डॉक्टर को ज़रूर कंसल्ट कीजिए और अगर आपका वन इस टू एट्टी का टाइटर है, one is to one sixty का टाइटर है तो आप उसको ले सकते हैं। ठीक है, इस इससे पहले कि मैं वीडियो स्टार्ट करूं, आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगता है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिए, मुझे मोटिवेशन मिलेगा। और मैं इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी अपने वीडियोस डालते रहती हूँ, क्योंकि मैंने न्यूट्रिशन पर भी कोर्स किया हुआ है तो मैं काफ़ी सारा इन्फॉर्मेशन हेल्थ से रिगार्डिंग वहाँ भी देती हूँ, तो आप वहाँ भी ज़रूर फॉलो कीजिए मुझे। और उससे आपको अपना डेली रूटीन में किस तरीके से हेल्दी आपको रहना, कैसा लाइफस्टाइल आपको मेंटेन करना है, वो वीडियोस आपको मिलेंगे। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम आज के वीडियो को लेके। तो आज का टॉपिक जो है वो है टाइफाइड। टाइफाइड एक फीवर है, इसे हिंदी में मियादी बुखार भी बोला जाता है या हम लोग इंग्लिश में उसको एंटेरिक फीवर भी कहते हैं। That means आपके इंटेस्टाइन में फीवर है। ये एक प्रकार के बैक्टीरिया से होता है जिसका नाम है साल्मोनेला टाइफी। और इसका जब आप ब्लड टेस्ट करवाते तो विडाल टेस्ट आपको कराना पड़ता है, जिससे आपको ये ब्लड टेस्ट के थ्रू पता चलता है कि आपको टाइफाइड है। ये जब आप टेस्ट कराते हैं तो आपको चार प्रकार के बैक्टीरियाज का टेस्ट होके मिलता है, टाइप ओ, टाइप एच, इस तरीके से। और उसमें अलग अलग टाइटर रहता है, वन इस टू फोर्टी का होता है, one is to eighty, one is to one sixty, one is to three twenty, one is to six forty. तो अगर वन इस टू एट्टी सिर्फ एक या दो में मिल रहा है तो इतना ज़्यादा टेंशन की बात नहीं है, लेकिन अगर चारों बैक्टीरिया के लिए वन इस टू एट्टी का है तो आप ट्रीटमेंट ज़रूर लीजिए। अगर वन इस टू वन सिक्सटी में भी एक का टाइटर मिल रहा है, आइदर टाइप ओ और एच, तो भी आप ट्रीटमेंट लीजिए। अगर आपको ये रिपोर्ट समझने में प्रॉब्लम आ रही है, अपना ब्लड टेस्ट की रिपोर्ट, तो आप व्हाट्सएप नंबर जो मेरा है उसको यूज़ करके और सजेशन ले सकते हैं। मैं ऑनलाइन कंसल्टेशन भी प्रोवाइड करती हूँ। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ब्लड टेस्ट करके डिटेक्ट करना है वेदर आपको टाइफाइड है कि नहीं है। कैसे डिटेक्ट करोगे आप, मैं इसके थोड़े सिम्टम्स आपको डिस्क्राइब कर देती हूँ। देखिए, जो टाइफाइड का पेशेंट होता है अक्सर उसका पेट खराब होता है, वॉमिटिंग, लूज मोशन, पेट में दर्द, बुखार आना और इस पेशेंट को ऐसा फील होता है जैसे इसको बॉडी बहुत पेन कर रही है, हड्डी में अंदर से बुखार हो रहा है और बहुत वीकनेस लगती है, आ, मतलब मन नहीं लगता है किसी काम को करने में, इस तरीके के सिम्टम्स लोग बताते हैं। मतलब इन ऑल टोटल आपका जो डाइजेस्टिव ट्रैक है वो पूरा डिस्टर्ब्ड होता है। उसका कारण ये है कि जो साल्मोनेला है वो आपके इंटेस्टाइन में ही लॉज करता है, वहीं पर रहता है, वहीं पर ग्रो करता है, जिसकी वजह से आपको इंटेस्टाइन में इन्फेक्शन होता है और आपका डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो डिस्टर्ब्ड हो जाता है। ठीक है, तो इसको इसका कारण क्या है, क्यों होता है टाइफाइड? देखिए, सबसे इम्पॉर्टेंट जो टाइफाइड होने का रीज़न है that is faeco oral route. ठीक है, जब भी आप कि, किसी प्रकार का कंटामिनेटेड फूड लेते हो वो सबसे कॉमन कॉज है, फूड और वाटर, है ना। अगर आप इन दोनों में से कुछ भी ले रहे हैं तो आपको टाइफाइड होने के चांसेस हैं। अब देखिए, गर्मी के दिन में क्या होता है, खाना बहुत जल्दी ख़राब होता है, रॉट हो जाता है। तो अगर आप बासी खाना खा रहे हो, है ना, प्रॉपरली वॉश्ड वेजिटेबल्स या फ्रूट्स नहीं खा रहे हो, आप बाहर का, कुछ लोग फ्रूट सैलेड्स वगैरह बाहर खा लेते हैं या मक्खियाँ भिन भिना रही हैं, प्रॉपरली वॉश नहीं किया, कटी हुई सब्जी फल जो बिकता है रेलवे स्टेशंस वगैरह पे, वैसा भी कुछ अगर आप कंज्यूम करते हैं तो भी आपको टाइफाइड हो सकता है। और देखिए, बहुत कॉमन एक बात बताती हूँ, टाइफाइड के मेरे पास अभी कुछ केसेस आए जिसमें साथ में यूटीआई के भी केसेस मिल रहे हैं कि वो ट्रैवलिंग में थे, वहाँ उनको यूरिन इन्फेक्शन भी हो गया, चूँकि गर्मियों में वो भी बहुत फ्रीक्वेंटली होता है, और साथ में टाइफाइड भी हो गया, तो दो दो इन्फेक्शन के साथ लोग आ रहे हैं। ठीक है, तो ये सब चीज़ों का ध्यान रखना है, जितनी भी मैंने बातें बताई हैं ऐसी कोई भी लापरवाही नहीं करना तो आपको टाइफाइड नहीं होगा। लेकिन अगर आपको ऐसे सिम्टम्स आ रहे हैं और आप कहीं बाहर गए हैं या बाहर का खाना आपने खाया है या आपको डाउट हो रहा है खाना प्रॉपरली वेजिटेबल्स वगैरह वॉश नहीं हुई, तो वो चीज़ का ध्यान रखना है। घर पर सभी चीज़ें प्रॉपरली वॉश करके वेजिटेबल्स वगैरह, स्पेशली मैं बताऊं आपको, धनिया जो कोरिएंडर लीव्स होती हैं ना, उनको बहुत अच्छे से वॉश कीजिए, उससे भी बैक्टीरिया पेट में जाता है। इसका मतलब ये नहीं कि आपको यूज़ नहीं करना है, नहीं, आपको किसी भी चीज़ को प्रॉपरली वॉश करके ही यूज़ करना है। और जितना हो सके ताज़ा खाना खाइए, लाइट फूड को कंज्यूम कीजिए, क्योंकि अभी आयुर्वेद के अनुसार देखिए हमारे जो पेट की अग्नि है ना वो अभी काफ़ी मंद है, क्योंकि बाहर अग्नि बहुत ज़्यादा है, हीट बहुत ज़्यादा हो रही है, इसीलिए आप जितना लाइट फूड को कंज्यूम करेंगे आपका डाइजेस्टिव ट्रैक्ट उतना हेल्दी रहने वाला है। ठीक है, अपने आप को हाइड्रेटेड रखिए, वाटर इनटेक अच्छा रखिए, आप कूलेंट्स जितने भी हैं वो आप ले सकते हैं।
अब हम आते हैं मेडिसिन पर। देखिए, जैसा मैंने स्टार्टिंग में बताया, ये मेडिसिन कोई भी ले सकता है, है ना। डिपेंड करता है आपको इन्फेक्शन कितना, उस हिसाब से डोज बदल सकता है आपका, ठीक है। तो तीन मेडिसिन बता रही हूँ, ये तीनों मेडिसिन ज़रूर लीजिए, बहुत इफेक्टिव है। Number one, Baptisia Q. Baptisia Q आप 10 बूंद दिन में तीन बार आधे कप पानी में डालकर ले सकते हैं। ये बहुत इफेक्टिव है, ये बैक्टीरिया को मार देती है, है ना, इंटेस्टाइन में। सेकंड मेडिसिन है आर्सेनिक, आर्सेनिकम एल्बम आप 200 पोटेंसी में ले सकते हैं, दिन में चार बार ले सकते हैं उसको, दो दो ड्रॉप। आर्सेनिक क्यों लेना है आपको? क्योंकि आप बाहर का खाना या पानी पीने के कारण ही अक्सर ये इन्फेक्शन होता है। तो मैं अपने पेशेंट्स में अक्सर ये हिस्ट्री देखती हूँ और उनको ये मेडिसिन प्रिस्क्राइब करती हूँ, बहुत अच्छे रिजल्ट्स आते हैं, है ना। थर्ड मेडिसिन जो आपको बता रही हूँ, that is biochemic combination number eleven. चूँकि ये फीवर वाली प्रॉब्लम है तो इसमें बुखार आता ही इस, और इलेवन नंबर जो है वो फीवर के लिए बहुत अच्छा बायोकेमिक का कॉम्बिनेशन है। तो आप गर्म पानी में इसका आठ गोली, आठ से दस गोली को डिज़ोल्व करके दिन में तीन बार तक ले सकते हैं। इससे फीवर कम होगा, जो आपका बॉडी पेन है वो कम होगा और आपको बेटर फील होगा। ये तीन मेडिसिन कोई भी इंसान ले सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सबसे इम्पॉर्टेंट बात, आपको खाने पीने का ध्यान रखना है, आपको लाइट फूड को कंज्यूम करना है, जितना हो सके आपको ऑयली फूड को बिल्कुल अवॉइड करना है, बिल्कुल नहीं खाना है। जितना हल्का खाना खाएंगे उतना अच्छा है, क्योंकि आपका डाइजेस्टिव ट्रैक में ही बैक्टीरिया बैठा हुआ है और अगर आपको अपना डाइजेस्टिव सिस्टम को हील करना है तो उससे आप जितना कम मेहनत करवाओगे उतना अच्छा है, ठीक है। तो ये उम्मीद करती हूँ ये मेडिसिन जो कि जो भी मैंने बताई है आप ज़रूर लेकर और अपने आप को हेल्दी कर लेंगे, टाइफाइड फ्री कर लेंगे। हाँ, एक क्वेश्चन पूछा गया कितने दिन तक लेना है। देखिए, जो टाइफाइड का प्रॉब्लम है ना, ये मिनिमम पंद्रह दिन तो लगाएगा ठीक होने में, तो आप फिफ्टीन डेज़ तक ले लीजिए और फिफ्टीन डेज़ के बाद फिर से विडाल टेस्ट करवा के देखिए, अगर स्टिल इन्फेक्शन परसिस्ट करता है तो आप फिर से उसको रिपीट कर सकते हैं, नहीं तो उसे बंद कर सकते हैं। आप चाहें तो मुझसे कंसल्टेशन भी ले सकते हैं। उम्मीद करती हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपके ज़रूर काम आई होगी। काम आई है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए। जल्दी मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक स्टे हेल्दी स्टे फिट।